एती में आवारा और जंगली जानवरों की समस्याओं से जूज रहे किसानों के लिए एक अच्छी खबर है क्रिशी विज्ञान केंदर नियमत पोर के एक्सपर्ट डॉक्टर एनपी गुपता ने एक शांदार उपाय सुझाया है जिससे न केवल किसानों की फसले सुरक्षित रहेगी बलकि उन्हें अत्रिक्त आमदनी भी होगी आवारा और जंगली जानवर किसानों की मेहनत को पलभर में मिट्टी में मिला देते हैं लेकिन क्या हो अगर हम आपको बताएं कि एक सरल और प्रभावी तरीका है जिससे ये जानवर खेट में नहीं घुस पाएंगे जी हाँ डॉक्टर गुपता के अनुसार किसान अपने खेट के किनारे पॉपलर और करौंद के पौधे लगाकर इस समस्या से निजात पा सकते हैं पॉपलर का पौधा लंबाई में बहुत उचा होता है जिससे जंगली जानवर खेट में घुसने की हिम्मत नहीं करते इसे अपने खेट की मेर पर चार से पांच पीड की दूरी पर लगाएं खास बात ये है कि पॉपलर का अत्रिक्त पोशन की जरूरत नहीं होती क्योंकि ये खेट में बोई गई फसल के उरवरक से ही अपनी जरूरत को पूरा कर लेता है पॉपलर का पौधा 6-7 साल में कटाई के लिए तयार हो जाता है जिससे किसानों को अत्रिक्त आमधनी भी मिलती है पॉपलर के एक पौधे की कीमत लगभग 20 रुपे में होती है और इसकी कटाई में होने वाली आमधनी किसानों के लिए एक बड़ा सहारा बन सकती है हैं तो उसके चारो तरफ पापलर लगा दें यह चार मीटर पे लगाए जाता है पांस फुट पे लगाया जा सकता है इसके बीच में जो जगे बचती हैं उसमें करॉंदा लगा दें तो देखा यह गया है कि करॉंदा लगभग हमारा 3-4 फिट तक हो जाता है जिससे पसो नहीं जा पाता है तो इस से देखा गया है कि करोंधों से नहीं पौनता का तक किषांद्र करोंध के लिए काकड़ी का पौधा लगा सकते हैं ये जोली लेकिन घणा होता है इसकी छोटाइ नीमित रूप से करते रहें ताकि ये और घना हो जाए करौंदा का पौधा डेर से तीन साल में फल देने लगता है करौंदा के फल से भी किसानों को अच्छी खासी आमदनी हो सकती है साथ ही ये घना पौधा जंगली जानवरों और इनसान को भी केत में घुसने से रोक सकता है करौंदा लगबग ढाई से तीन साल में हमारा ये फलत प्राप्त हो जाती है लेकिन इसकी बीच बीच में कटिंग करते रहें तो बूसी हो जाता जाड़ूनमा हो जाता जिसमें कोई स्पेस नहीं होता जिसे आदमी और जानवर भी नहीं जा पाते है और पापलर हमारा जानवरों से सुरक्षित रहती है और दूसरी तरफ उन्हें पॉपलर और करौंदा के पौधे से अत्रिक तामधनी भी हो सकती है पौपलर और करौंदा का पौधा लगाने का सही तरीका ना केवल एक आर्थिक सहारा है बलकि खेद की सुरक्षा का भी एक मजबूत उपाय है लोकल एटीन के लिए शाहा जाहा पुर्स से सिम्बरंजीत सिंग की रिपोर्ट